सब्सक्राइब करिए स्री होम्यो यूटूब चैनल और पहला आइकोन दबा कर सभी लिटिस्ट अपडेट सबसे पहले पाईए आपकी जो किड़दी के स्टोन है उसको आसानी से रिमूव कर सकती है खतम कर सकती है तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं किया आप अपनी हल्थ प्रॉब्लम से परिशान है तो समय गवाए बिना वेश्ट होमेपेधिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्स्राइब करें और पहला आइकोन दबाए 24291 पर कॉंटेक्ट करके अपने लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट और अपने बुक कर सकते हैं साथी साथ आप इस वीडियो को लाइक और शेयर पहले से कर देजे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके और वो इस वीडियो की माध्यम से इस मैडिसन के बारे में जानकाई ले सकें तो ज़िए बात करेते हैं किरड़नी स्टोन के अबारे में या रिवल स्टोन के बारे में किरड़नी स्टोन या रिवल स्टोन चाहने के बतलब यह कि आपकी पत्री है उसमें स्टोन बन गया है पत्री ही हो गई है और इसके लिए बहुत सारे लोग ऑपरेशन के तरफ जाते हैं बट होड़पेती में कोई बहुत अच्छी मेडिसेंस आती है जो कि आपके क्रिदनी स्टोन के लिए काफी आदे फायदेवन रूप सकती है तो यहाँ पर एक combination एक syrup को combination आपके सामने लेकर आए हो यह है बर्नेटोनपेती के तरफ से आने वाला स्टोन हैमर स्टोनपेती के तरफ से आता है और इस syrup की bottle है वो 100 ml. आती है और यह इस syrup काफी अच्छा वर्क करता है क्रिदनी स्टोन या रिनल स्टोन के उपर बात कर लेते हैं इसके composition में कि इसमें कौन-कौन से medicine मिली हुई है तो सबसे पहली medicine जो पढ़ी हुई है वो है bulbaris, vulgaris जो कि kidney stone के patient के लिए काफी अच्छी medicine है जब भी आपको kidney का पहला symptom दिखाई देगा आपका pain होना लगेगा abdomen में और पीछे के तरफ जाएगा पीठ के तरफ तयानिका पहला symptom से वहाँ पर यह medicine काफी अच्छा वर्थ करती है और इससे आपकी kidney stone आसानी से remove हो जाते है next medicine आती है cantheris, kidney stone की वज़े से अगर आपको urine में बर्ण होने लगे जलान होने लगे, unit size से नहीं हो पा रहा है तो यहाँ पर cantheris भी काफी अच्छा वर्थ करती है next medicine है acid oxalic, यह P3X से पढ़ा हुआ है जो आपका acid oxalic है यह हम लोग oxalic acid कराम से बोलते हैं medicine यह medicine तब उती ही जापका stone है वो आप oxalic form में या oxalic से बना हुआ है तो यहाँ पर हम oxalic acid medicine पर यूज कर दे सकते हैं next medicine है औसिमम सैंगटम की बात करेंगे आप हम यह Q पर पढ़ा है, mother tincture form में यानि कि तूलसी से बनी हुई medicine है और आपको पता है तूलसी हमारे शरील के लिए कितने यादे फायदेवन दे लाब्दा एक है तो जब भी kidney stone होता है काफी सारी बार urine में infection हो जाता है UTI का infection हो जाता है तो वहाँ पर यह medicine काफी अच्छा work कर दिये next medicine है calcarea rinalis बहुत सारी लोग बार-बार आते हैं कि सर आज जिसे treatment लिए ठीक हो गया और छे मैंने फिर आते हैं कि सर आमें फिर से kidney stone की problem हो गई है तो आप पर ऐसे patient में जिनको बार-बार recurrency हो रही है kidney stone होने की उनको बार-बार kidney stone हो जा रहा है वहाँ पर ये calcarea rinalis काफी अच्छा work करता है next medicine है सारसा परिला ये भी mother tincture वहाँ में पड़ा हुआ है ये उनकी लिए काफी अच्छा है जिनको urine करने में बहुत difficulty हो रही है urine की जो force होता है वो काफी कम हो गया है अच्छे से urine नहीं निकल पानी kidney stone की उज़र से तो ये medicine काफी अच्छा work करती है वहाँ पर भी next medicine है आपकी urine drop by drop पर आए यानिकी ये की बूंद करके urine बहुत तरीके से रुख गया है कहना चाहिए तो वहाँ पर ये medicine काफी अच्छा work करता है next medicine आपकी आती है सेने को ये भी आपकी mother tincture आपके पर पड़ा है और ये kidney patient की लिए काफी यादा फायदे बंद है kidney patient में जो pain होता है या urine outflow होता है उसमें दिक्कत आती है तो यहाँ पर ये medicine काफी अच्छा work करता है तो काफी अच्छी medicine का combination बनाया गया है ये 100 level की जो सिरफ आती है ये है stone hammer सिरफ नाम से है समझ लिजए stone hammer यानि की पत्री को तोड़कर बाहर निकालने का काम ये medicine करेगी साथी साथ आपी जो tendency है बार-बार stone बनने की उसको भी खत्म करेगी तो आप easily use कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं कि हम इसको किस तरह किसे use कर सकते हैं तो आपको अगर आप adult हैं तो आप एक बड़ा चमश लेंगे दिन में तीन बार और अगर बच्चे को दे रहे तो एक छोटा चमश दे दिन में तीन बार तो आपको इसमें काफी अच्छे result मिलेगी और आपको इसकी kidney का stone है वो easily remove हो जाएगा kidney stone के उपर हमने कश से पहले भी काफी सरी videos बनाई हुई है आप आई बटन पर देख लीजे याँ वीडियो को description में लिंक है वास अभी आप जाकर कि kidney stone की अलग-अलग medicines अलग-अलग diet और क्या खाना चाहिए आपको क्या नहीं खाना चाहिए क्या परेज करने चाहिए kidney patient को वो सारी चीजे वाँ पर डेटेल में बताईगे या आप उसको इक बटन चेक आउट कर लीजेवा साथी साथ comment box आप बता दीजे कि इसकी pricing क्या है तो इसकी pricing आपको मिल आती है सिर्फ 170 एक सो सतर रुपए की आपको ये 100 अमिल के सिरफ मिल आती है जो कि kidney stone को easily remove कर देती है अब बात आती है कि ये medicine कहां से मिलेगी तो इस वीडियो की description में लिंक है हमारे website को वहां से आप buy कर सकते है या फिर किसी भी homeopathic medical store भी आगर के आपको ये सिरफ मिल आएगी तो वहां से भी purchase कर सकते है एक सवाल जो काफ़ साहे लोग पूछते मुझसे कि क्या सार किसी भी homeopathic medicine का कोई side effect है देखिए किसी medicine को कोई भी side effect नहीं है in homeopathic but आगर वो doctor recommended है तो ये से कि अब भी फिलाल मैं आपके इस बारे में detail में बताया हूँ इस सिरफ की तो मैंने आपके इस medicine को बताए कि lower potency में पढ़ी है इस सिरफ formula आप इसको use का सकते है बट बहुत साहे लोग कोई mother tincture या कोई high potency medicine आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करिएगा वीडियो को शेयर करिएगा ताकि जादा से जादा मोगों तक ये वीडियो पहुत सके ये medicine के बारे में जानका ही मिल सके और उनको भी kidney stone की problem जो है या पत्री की problem में kidney में वो आसानी से remove कर सकते हैं treatment कराना चाहते हैं या इलाज कराना चाहते हैं हमाई की link से हमसे बात करके तो हमाई clinic के नंबर 9305024291 पे contact करें अपने लिए proper treatment अपने नंबुक कर सकते हैं साथ ही साथ हमाई जितने को social media link से वो भी description में उसको भी एक पर check out कर लीजेगा आपको काफी सारे details मिल सकती है वहाँ से भी कुछ updates मिल सकती है और चैनल पर अगर अप पहली बार आए तो प्लीज चैनल को subscribe करें के बेरा को अंदबा दीजे विखिए हम इसी तरह की regular बसी से वीडियो डालते रहते हैं तो मैं डॉक्टर अदल मिल तो आप से इसी तरह के लिए वीडियो में तब तक कि लिए नमशकार जै हिन जै भारत